आरसीईपी पर बड़ा गंभीर मुद्दा था और सरकार गुपचुप तरीके से इसमें दस्तखत करना चाहती थी, लेकिन congress पार्टी के नेतृत्व में सभी अपोजिशन पार्टीज ने उसका विरोध किया। सरकार को वापस कदम उठाने पड़े और ये आ, सत्य है कि यूपीए सरकार के दौरान में इसमें नेगोशिएशन शुरू हुई, चीन उसका हिस्सा नहीं था और हमारी बूमिंग इकोनॉमी थी, बहुत अच्छी इकोनॉमी थी, तो दूसरे देशों में अपना माल भेजने की स्थिति में इकोनॉमिक दृष्टि से सही था। हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट भी फेवरेबल था हर तरीके से। सरकार ने किन परिस्थितियों में चीन को उसने सम्मिलित किया, और चीन तो कुख्यात है कि पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ भी उसको मौका मिलता है तो जो सस्ती चीज़ें वहाँ डंप कर देता है और जो स्थानीय इकाइयाँ हैं, उद्योग हैं, छोटे मोटे धंधे हैं, वो बर्बाद हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं। तो सरकार ने किन परिस्थितियों में चीन को इस नेगोशिएशंस का हिस्सा रखा, इस एग्रीमेंट का हिस्सा रखा, ये नहीं होना चाहिए था। और देर आए दुरुस्त आए, अपोजिशन के, congress पार्टी के दबाव के कारण अब आरसीईपी एग्रीमेंट है वो साइन नहीं होगा, और वरना यहाँ के किसानों का, यहाँ के मछुआरों का, यहाँ के दूध बेचने वालों का पूरी तरह से बंटाधार।